इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Animals in Prison, मतलब जेल में, मतलब प्रिजन का मतलब होता है जेल और एनिमल्स का मतलब होता है जीव जंतु, छोटे छोटे या बड़े बड़े। तो जेल में जीव जंतु, ठीक है। Jawahar Lal Nehru जब जेल में रहे कुछ महीनों के लिए, तो वहाँ पर उन्हें कई तरह के जीव जंतु मिले उस जेल में, ठीक है। तो उसी के बारे में इन्होंने लिखा है। बता दें कि Jawahar Lal Nehru जो हैं वो मेरे सबसे प्रिय प्रधानमंत्री में से एक हैं। उन्हीं के बारे में, उन्हीं के द्वारा लिखा गया ये लेसन है। तो पहले हम Jawahar Lal Nehru के बारे में पढ़ते हैं, उसके बाद चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है। इनका जन्म 1889 में और इनकी मृत्यु 1964 में हुई। इंडियाज़ फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर, ये इंडिया के पहले प्रधानमंत्री थे। Was popularly among the children, जो बच्चों के बीच लोकप्रिय थे एज चाचा नेहरू, चाचा नेहरू के रूप में बच्चे इन्हें चाचा कह करके बुलाते थे। थे ही इतने प्यारे व्यक्ति। He was a man of rare sensitivity, वो एक दुर्लभ संवेदनशीलता के व्यक्ति थे। मतलब उनकी जो संवेदनशीलता थी, उनका जो हृदय था वो बहुत कोमल था, बहुत ही अच्छे व्यक्ति थे। Educated at Harrow and Cambridge University, उनकी शिक्षा हैरो और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में हुई। ही बिकेम अ बैरिस्टर, वे एक बहुत बड़े वकील बने। After studying natural science and law and returned to India, जब उन्होंने नेचुरल साइंस, प्राकृतिक विज्ञान और लॉ जब वो पढ़े, तब वो एक बहुत बड़े वकील बने और फिर वो इंडिया लौट करके आ गए। कब? 1921 में, 1921 ईस्वी में इंडिया आ गए। Deeply influenced by Mahatma Gandhi, वे महात्मा गांधी से एकदम बहुत गहरे रूप से प्रभावित थे। महात्मा गांधी को अपना गुरु मानते थे। He joined Indian politics and soon emerged as a leader of the country's youth. उन्होंने भारतीय राजनीति को ज्वाइन किया और जल्द ही इमर्ज मतलब उभरे, किस रूप में? देश के युवा नेता के रूप में उभरे। हाउएवर, यद्यपि he was not a mere politician, वे केवल राजनीतिज्ञ नहीं थे, ठीक है, केवल पॉलिटिशियन नहीं थे, केवल नेता नहीं थे। He was also a Dreamer, वे एक, अ, स्वप्न देखने वाले भी थे, मतलब देश के लिए कि देश कैसे आगे बढ़े या फिर और भी बहुत सारी चीज़ें। चूँकि ये एक लेखक भी थे तो अब लेखक का तो दिमाग बहुत तरीके से चलता है। वे एक Idealist भी थे, आदर्शवादी भी थे, Humanist मानवतावादी भी थे, एंड Artist in words, शब्दों के जादूगर थे, ठीक है। एज वेल हिज वर्क्स, उनकी किताबों का नाम है यहाँ पर An Autobiography, उसमें उन्होंने अपने बारे में लिखा है the discovery of India, glimpses of world history and letters from a father to his daughter, अपने बेटी को जो उन्होंने पत्र लिखा वो, ठीक है। ये सारे उनके वर्क हैं, मतलब उनके किताबों का नाम है।
आर रिमार्केबल, ये जो किताबें हैं वो रिमार्केबल हैं, मतलब असाधारण हैं, अद्भुत किताबें हैं। For a rare vigour and beauty, और इस किताबों में एक दुर्लभ ताकत और एकदम दुर्लभ सुंदरता छुपी है इनकी बातों में, इनके शब्दों में। दे एस्टेब्लिश्ड हिम, इन किताबों ने उन्हें एस्टेब्लिश किया, मतलब स्थापित किया, as a master of English prose, English prose के बहुत बड़े लेखक के रूप में उन्हें स्थापित किया, मतलब इंग्लिश प्रोज के, प्रोज के, पोएट्री के नहीं, प्रोज के ये बहुत बड़े लेखक बन गए। व्हाइल इन प्रिजन, जब ये जेल में थे, बिफोर इंडिपेंडेंस, आज़ादी से पहले, ही रेड बुक्स, उन्होंने किताबें पढ़ी, ऑब्जर्व्ड नेचर, नेचर को ऑब्जर्व किया, प्रकृति को महसूस किया, ड्रीम्ड एट टाइम्स, कई सारे सपने देखे, and wrote in his powerful and poetic style, और उन्होंने अपने शक्तिशाली और एकदम एकदम कविता वाले रूप में, स्टाइल में उन्होंने बहुत सारी बुक्स भी उन्होंने लिखा। About all that he thought and felt, उन सभी चीज़ों के बारे में उन्होंने किताबें लिखी जो उन्होंने सोचा और उन्हें महसूस हुआ। His elegant political poetical prose, उनका जो एलिगेंट पोएटिकल प्रोज है, मतलब सुरुचिपूर्ण काव्य, एलिगेंट का मतलब होता है सुरुचिपूर्ण, जो रुचि पे चढ़ता है, मतलब अच्छा लगेगा पढ़ने में। पोएटिकल का मतलब होता है काव्य, काव्य रूप में, एकदम कविता के रूप में उन्होंने प्रोज लिखा। Is best captured in his autobiography, उनके ऑटोबायोग्राफी में एकदम अच्छे से कैप्चर है, वो पढ़ने से लगता है। द फॉलोइंग एक्सट्रैक्ट, ये जो सारांश है, ये जो चैप्टर है animals in prison, taken from an autobiography, उन्हीं के ऑटोबायोग्राफी से लिया गया है। रिवील्स, ये साबित करता है Nehru's love for nature, Nehru का नेचर के प्रति क्या प्रेम था ये दिखाता है। इट इज़ रिमार्केबल, ये रिमार्केबल है, अद्भुत है। How he derives pleasure from watching different animals, कि अलग अलग जानवरों को देख करके उन्हें कौन सी खुशी मिलती है। And gives respect even to the tiniest animals, और उनका जो छोटे से छोटे सूक्ष्म जीवों के लिए जो उनके मन में प्यार है ये दिखाती है, दर्शाती है इस चैप्टर में। The piece is a wonderful example of live and let live, ये जो चैप्टर है ये एकदम ज़बरदस्त उदाहरण है किस चीज़ का, जियो और जीने दो का। इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे जियो और जीने दो, मतलब खुद भी जियो और छोटे छोटे जीव जंतुओं को भी जीने दो। चलिए पढ़ते हैं, चैप्टर शुरू करते हैं। कहते हैं कि देखिए, जब भी मैं मैं कहूँ कि मैं आई, मतलब मैं कहूँ तो समझ जाइएगा कि नेहरू जी बोल रहे हैं, ठीक है, मतलब मैं जो हूँ वो प्रधानमंत्री नेहरू हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे ही मैंने कहा, बस मैं कहूँ तो समझ जाइएगा कि नेहरू जी कह रहे हैं, ठीक है।
हाँ, और अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। फॉर फोर्टीन एंड हाफ मंथ्स, करीब साढ़े चौदह महीने, I lived in my little cell, मैं, मैं मतलब नेहरू जी, ठीक है, मैं जेल में रहा। सेल का मतलब होता है कोठरी, जिस जो जेल का जो रूम होता है उसे सेल कहते हैं। और रूम या रूम में इन द देहरादून गॉल, गॉल का मतलब ही जेल होता है, ठीक है, प्रिजन का मतलब ही जेल होता है और जी ए ओ एल गॉल का मतलब भी जेल होता है। तो देहरादून जेल के एक छोटे से रूम में मैं रहा। And I began to feel, और मैंने महसूस किया, महसूस करने लगा, एज इफ़ मानो, I was almost a part of it, कि मैं भी इस रूम का एक हिस्सा हूँ। मतलब वो मुझे फैमिलियर लगने लगा, परिचित लगने लगा, जैसे लोग अपने घर से परिचित होते हैं वैसे ही लगा कि मैं भी इस रूम से बहुत अच्छी तरीके से परिचित हूँ। I was familiar, मैं परिचित हो गया, फैमिली की तरह हो गया, with every bit of it, इसके हर एक बिट से, कण कण से मैं वाकिफ़ हो गया। I knew every mark and dent, मैं पहचानने लगा हर एक चिन्ह को और हर एक डेंट को। डेंट का मतलब होता है काटने का निशान, मतलब रूम में जगह जगह जो कीड़े मकोड़ों के द्वारा काटने का निशान बना हुआ था, मैं उस हर एक निशान से परिचित हो गया। On the white washed walls, वो जो सफ़ेद दीवार थे उन दीवालों पर जो डेंट था, जो मार्क था, उससे मैं परिचित हो गया, ठीक है। मेरा पेन जहाँ पे जाए जाएगा वो उस, मैं जो बोलूँगा तो उस पेन पे ध्यान दीजिएगा, उसका अर्थ वो, उस वर्ड का अर्थ वो होगा जो मैं बोलूँगा, ठीक है। And on the uneven floor, और उस असमतल फ्लोर पर, फ्लोर का मतलब जो ज़मीन का जो भाग होता है वो, और अनइवन का मतलब असमतल, एंड द सीलिंग, और जो छत है, with its moth if eaten rafters. Rafter का मतलब होता है, देखते होइएगा जो पुराना घर सब होता है, पुराने घर में छत पर लकड़ी का सीलिंग लगा रहता है, लकड़ी लकड़ी दिया रहता है। अभी तो लोहे का रॉड दिया रहता है, लेकिन पुराने घरों में लकड़ी रहता है ऊपर में, ठीक है, तो उसे रेफ्टर कहते हैं। और वो रेफ्टर्स जो थे वो माउथ ईटन, मतलब कीड़े मकोड़ों के द्वारा दांत से खा खाए हुए थे जगह जगह। तो मैं उन सब चीज़ों से परिचित था। इन द लिटिल यार्ड, उस छोटे से यार्ड में, छोटे से गज में, आउटसाइड, उसके बाहर, I greeted little tufts of grass, मैं मिला छोटे छोटे घास के गुच्छों से, मतलब वहाँ पर जो छोटे छोटे घास उगे हुए थे उन सब से भी मैं मिला। And odd bits of stone, और छोटे छोटे जो जो पत्थर के टुकड़े हो थे वहाँ पर, उनसे भी मैं परिचित हुआ। एज ओल्ड फ्रेंड, जैसे कि कोई पुराने दोस्त हों, ऐसे ही वो सब मेरे दोस्त बन चुके थे। कीड़े मकोड़ों से लेकर के और घास से लेकर के पत्थर के छोटे छोटे टुकड़े सब। I was not alone in my cell, मैं सेल में अकेला नहीं था। For several colonies of wasps and hornets, बहुत सारे वास्प और हॉर्नेट्स की मतलब बहुत सारे वास्प और हॉर्नेट भी थे। वास्प और हॉर्नेट जो है वो पीले रंग का छोटा सा कीड़ा होता है, ठीक है, उसे ही वास्प और हॉर्नेट कहते हैं। वो सब भी लिव्ड देयर, वो सब भी वहाँ रहते थे मेरे साथ, मेरे फैमिली की तरह। एंड मैनी लिजार्ड्स, और बहुत सारी छिपकलियाँ भी थी। Found a home behind the rafters, वो जो लकड़ी का बना हुआ था छत पे, छत के नीचे लकड़ी, छत को सहारा देने के लिए, उसके पीछे उन्होंने अपना घर, छिपकलियों ने अपना घर बना लिया था। Emerging in the evening in search of prey, और वो जो है, वे जो हैं वो शिकार की तलाश में, प्रे का मतलब होता है शिकार, ठीक है, शिकार की तलाश में वे लोग शाम को बाहर निकलते थे, ठीक है, शाम को उभरते थे, बाहर निकलते थे। If thoughts and emotions leave their traces, अगर विचार, सोच और इमोशन मतलब भावना उनके ट्रेस को छोड़ देती है पीछे, मतलब उन जानवरों, उन कीड़ों मकोड़ों का जो सोच है, जो भावना है, उसको अगर वो पीछे छोड़ दें, फैला दें रूम में, behind in the physical surroundings, एक मनुष्य के रूप में, फिजिकल का मतलब होता है शारीरिक, ठीक है, फिजिकल सराउंडिंग्स, भौतिक परिवेश में अगर वो उनकी भावनाएं अगर फैल जाएं, the way the very air मतलब पूरी हवा, ऑफ दैट सेल, उस सेल की, उस रूम की पूरी हवा, must be thick with them, उनकी भावनाओं से मोटी हो जाएगी, भर जाएगी। And they must cling to every object in that little space, और उस छोटे से घर में, उस छोटे से जगह में, हर एक स्पेस में उनकी भावनाएं जो है वो चिपक जाएंगी, ठीक है। Paragraph number 2, I had had better cells in other prisons, मुझे दूसरे जगह जेलों में जब मैं गया तो वहाँ पे मुझे थोड़ा अच्छा सेल मिला था, थोड़ा अच्छा रूम मिला था। बट इन देहरादून, चूँकि अभी ये जो बोल रहे हैं, ये जो लिख रहे हैं, वो देहरादून की जेल में बैठ करके लिख रहे हैं, ठीक है। तो वो कहते हैं कि मुझे दूसरे शहर में जो जेल मिला था, क्योंकि स्वतंत्रता सेनानी थे तो उस समय तो इन लोगों को कई बार जेल जाना पड़ा, तो कहते हैं कि मुझे दूसरे जगह जो है जेल मिला, वहाँ पर अच्छे घरों में रखा गया था, अच्छे रूम में रखा गया था। बट इन देहरादून, लेकिन देहरादून में आई हैड वन प्रिविलेज, मुझे एक चीज़ की सुविधा थी, प्रिविलेज का मतलब सुविधा, विच वाज, जो सुविधा क्या थी, वेरी प्रीसियस टू मी, और ये सुविधा जो है मेरे लिए बहुत खास थी, बहुत कीमती थी। द गॉल, वो जो जेल था, proper was a very small one, बहुत छोटा था, बहुत छोटा था। And we were kept in an ओल्ड लॉकअप, और हम, हमें जो है, हमें मतलब मुझे और उन कीड़े मकोड़ों को, छिपकलियों को, वास्प एंड हॉर्नेट्स को एक लॉकअप में, पुराने से लॉकअप में बंद कर दिया गया। आउटसाइड द गॉल वाल्स, उस जो जो दिल जेल की जो दीवारें थी उस दीवार के बाहर, but within the gaol compound, लेकिन जो जेल का जो कंपाउंड है, जो पूरा जेल के अंदर में और उस रूम के बाहर, ठीक है, वो बहुत ही छोटा सा जगह था। This place was so small, ये जगह बहुत छोटा था, दैट कि there was no room to walk about in it, आप उस रूम में टहल भी नहीं सकते थे, इतना छोटा रूम था। एंड सो, और इसलिए वी वेयर अलाउड, हम लोगों को अलाउ किया गया था, जेल के जो जो जेल के जो पुलिस वाले थे उन लोगों ने अलाउ किया था, जेल अधिकारी जो होता है, ठीक है, उन लोगों ने अलाउ किया था, अनुमति दिया था, मॉर्निंग एंड इवनिंग, सुबह में और शाम में, टू गो आउट, बाहर जाने के लिए, and walk up and down in front of the gate, gate के बाहर इधर उधर घूमने की अनुमति मिली थी मिली थी हम लोगों को सुबह और शाम को, क्योंकि जेल इतना छोटा था कि अंदर में तो टहल नहीं सकते थे, तो गेट के बाहर थोड़ा टहल लीजिए। A distance of about hundred yards, करीब सौ गज की दूरी होगी। सौ गज मतलब सौ डेग, पैर से अगर नापे तो सौ गज की दूरी होगी। We remained in the gaol compound, हम लोग जेल के कंपाउंड में ही रहते थे। बट दिस कमिंग आउटसाइड, लेकिन इसके बाहर, the walls gave us a view of the mountain, उस दीवार के ऊपर जो है, चूँकि देहरादून पहाड़ी इलाका है तो वहाँ से पहाड़ की चोटियाँ जो है वो दिखाई पड़ती थी। एंड द फील्ड्स, और मैदान भी थोड़े दिखाई पड़ते थे। And a public road at some distance, और कुछ दूरी पर पब्लिक रोड भी था, लोग भी इधर उधर से जा रहे थे। This was not a special privilege for me, ये मेरे लिए खास सुविधा नहीं थी। It was common for all the A and B class prisoners kept at Dehradun. उस देहरादून जेल में ए और बी क्लास के जितने भी कैदी थे सबके लिए ये सुविधा थी। With in the compound, compound के अंदर, but outside the gaol walls, लेकिन जेल की दीवार के बाहर, there was another small building called the European lockup. एक छोटा सा बिल्डिंग था जिसका नाम था यूरोपियन लॉकअप। उस रूम का, उस बिल्डिंग का छोटा सा बिल्डिंग था, उसका नाम था European lockup. This had no enclosing wall, इसके पास जो है वो इनक्लोजिंग वॉल नहीं था, लगा हुआ, इनक्लोजिंग का मतलब होता है संलग्न, लगा हुआ, लगी हुई दीवार नहीं थी। एंड अ प्रिजन, और एक कैदी, इनसाइड द सेल, जो सेल के अंदर जो कैदी रहता था, रूम के अंदर जो कैदी था, could have a fine view of the mountains and the little outside, life outside. मतलब जो जेल के अंदर, जो रूम के अंदर जो कैदी था वो रूम के बाहर आराम से झांक सकता था, देख सकता था पहाड़ों को और बाहर की ज़िंदगी को। यूरोपियन कन्विक्ट्स, जो यूरोपीय लोग थे, ठीक है, जो यूरोपीय, जो यूरोपियन जो लोग थे, जो अंग्रेज़ सब थे, मतलब जो वहाँ के जो जिन जिन लोगों ने हमें कैदी बनाया था वे लोग, sorry European convicts, European convicts का मतलब होगा जो यूरोपीय जो दोषी थे, जो यूरोपीय मुजरिम थे, मतलब दूसरे देश के जो मुजरिम, अब ज़रूरी तो नहीं है कि सारे भारतीय मुजरिम रहेंगे, कुछ दूसरे देश के यूरोपीय मुजरिम भी थे उसमें, एंड अदर्स और दूसरे लोग, kept here were also allowed, उन लोगों को भी अलाउ किया गया था, अनुमति दी गई थी, to walk in front of the gaol gate, jail के बाहर गेट के गेट के पास टहलने की, एवरी मॉर्निंग एंड इवनिंग, प्रत्येक सुबह और शाम को। चलिए पैराग्राफ तीन देखते हैं। ओनली अ प्रिजनर, केवल एक कैदी, हु हैज़ बीन कन्फाइंड, जिसे कन्फाइन जो जिसे सीमित किया गया है, for long behind high walls can appreciate the extraordinary psychological value of these outside walks and open views. मतलब जिन लोगों को वहाँ पर जो कैदी थे वही समझ सकता था इस चीज़ को, जो जिन्हें बाहर घूमने की आज़ादी थी, क्योंकि जेल के अंदर इतना छोटा छोटा रूम था कि वो एकदम घुटन सी महसूस होती थी। और उन लोगों को जो बाहर घूमने के लिए घूमने के लिए जो अनुमति दी गई थी, वे लोग इस आउटसाइड वॉक को, बाहर टहलने का जो, और वो जो बाहर का जो नज़ारा था, जो माउंटेन और जो मैदान जो दिखाई पड़ते थे, उन्हें इस चीज़ के लिए वो लोग अप्रिसिएट करते थे, प्रशंसा करते थे। आई लव्ड दीज थिंग्स, मुझे इन सब चीज़ों से बहुत प्यार था। And I did not give them up even during the monsoon, और इस चीज़ को मैंने मानसून के समय भी नहीं छोड़ा, मतलब बरसात के समय भी, बरसात हो रही है मैं ज़रूर टहलता था। When the rain came down, जब बरसात हुई, जब वर्षा हुई, फॉर डेज, कई दिनों तक, इन टोरेंट्स, एकदम मूसलाधार, टोरेंट्स का मतलब एकदम धारा प्रवाह, and I had to walk in ankle deep of water, मैं घुटने भर के पानी तक, मेरा जब बरसात हुई तो जब जेल में पानी लग गया तो घुटने तक पानी, ठीक है, एंकल का मतलब घुटना, घुटने तक पानी में भी मैं टहला करता था उस रूम से बाहर निकल के। इस चीज़ को मैं मिस नहीं किया। I would have welcomed the outing in any place, किसी भी जगह पर मैं इस सब चीज़ों का स्वागत करता। But the sight of the towering Himalayas nearby was an added joy which went a long way to removing the weariness of prison. Weariness का मतलब होता है थकावट, तो उबाऊपन, जो जेल का जो उबाऊपन था, ठीक है, उसे रिमूव करने के लिए, हटाने के लिए जो उस जेल के बाहर से, रूम के बाहर से जो हिमालय का जो वो पर्वत का जो ऊंची ऊंची श्रेणी, टॉरिंग हिमालयाज, मतलब ऊंची ऊंची श्रेणी जो चोटी जो दिख रही थी, उसका जो आनंद था वो जेल के उबाऊपन को नष्ट कर देता था। मतलब जेल का जो थकावट था, जेल का जो उबाऊपन था, मन जो उब जाता था, इस सब चीज़ से राहत देती थी ये सब सारी चीज़ें। It was my good fortune, ये मेरा सौभाग्य सौभाग्य था, that during the long period, काफ़ी लंबे पीरियड के समय, काफ़ी लंबे समय तक मैं रहा उस समय, when I had no interviews, जब मेरे पास कोई इंटरव्यू नहीं होता था, लोग कोई भी लोग मेरे पास नहीं आते थे। एंड व्हेन, और जब, फॉर मैनी मंथ्स, और कई महीनों तक, आई वाज क्वाइट अलोन, मैं अकेले रहा। I could gaze at these mountains, मैं इन माउंटेन्स को निहारा करता था, ठीक है, एकदम टकटकी लगाकर देखा करता था। दैट आई लव्ड, जिस जिसे मैं बहुत प्यार करता था, उस माउंटेन्स को मुझे बहुत अच्छा लगता था। I could not see the mountains from my cell, मैं अपने सेल से माउंटेन को नहीं देख पाता था। But my mind was full of them, लेकिन मेरा दिमाग उनके दृश्यों से भरा हुआ था। And I was ever conscious of their nearness, और मुझे ऐसा लगता था कि वो सारी चीज़ें मेरे पास में हैं। एंड अ सीक्रेट इंटीमेसी, और एक गुप्त आत्मीयता, एक गुप्त लगाव, seemed to grow between us, हम दोनों के बीच में, हमारे और उस पहाड़ की चोटियों के बीच में बढ़ती चली गई। उसके बाद आगे पढ़ते हैं। फ्लॉक्स ऑफ बर्ड्स, पक्षियों के झुंड, have flown high and away, आसमान में एकदम ऊंचे ऊंचे उड़ रहे हैं। ये कविता की तरह लिखे उन्होंने। A solitary drift of cloud, जो बादल हैं उनका जो एकांत बहाव है, आराम से बह रहे हैं। Too has gone wandering on, वो भी भटक रहे हैं, आसमान में बह रहे हैं। एंड आई सिट अलोन, और मैं अकेला बैठा हूँ। With Changting peak peak towering beyond beyond, और वो जो वो जो पर्वत की जो ऊंची ऊंची चोटी है उसके पीछे चिंगटिंग पीक का मतलब होता है एकदम एकदम बढ़िया, एकदम सुंदर सा जो पीक है, जो चोटी है, उसके पीछे, उससे परे मैं बैठा हुआ हूँ अकेले। We never grow tired of each other the mountain and I, हम दोनों, मैं और पहाड़, कभी एक दूसरे से उबे नहीं, हमेशा एक दूसरे से कभी थके नहीं, एक दूसरे को एंजॉय किया। उसके बाद चौथा पैराग्राफ है। I am afraid, मैं भयभीत हूँ। I can not say with the poet, मैं कवि से नहीं कह सकता। ली टी आई पो, उस कवि का नाम है Li T I Po, that I never grew weary, कि मुझे कभी उबाऊपन महसूस नहीं हुआ जेल में, कभी मैं थका नहीं। इवन ऑफ द माउंटेन, ना कभी माउंटेन से थका। But that was a rare experience, लेकिन ये जो है वो एक दुर्लभ अनुभव था, जो अनुभव मैं बाहर में, जेल के बाहर अनुभव नहीं कर सकता था। हर जगह का अपना एक अनुभव होता है। अभी हम लोग घूम रहे हैं, गांव में टहलते हैं, शहर में, तो गांव का जो अनुभव है, आप जब शहर में जाइएगा तो कुछ अजीब लगेगा, तो उसका अनुभव लेना। कभी पहाड़ों पर जाइएगा तो उसका जो एक्सपीरियंस है वो अलग है। नदियों में सैर कीजिएगा उसका एक्सपीरियंस अलग है। ऊपर से जो पहाड़ से जो बेल्ट वेल्ट लगा के जो गिरता है नीचे, उसका अनुभव जो है वो अलग है। हवाई जहाज़ में कभी पहली बार उड़िएगा तो उसका अनुभव अलग है। तो हर चीज़ का एक अलग एक्सपीरियंस होता है। तो मुझे ऐसा एक्सपीरियंस कभी नहीं मिला था। एंड और एज अ रूल, एक नियम के हिसाब से, I found great comfort in its proximity, और मुझे इसकी निकटता का, जो पहाड़ निकट में जो पर्वत था, जो पहाड़ था, उसकी निकटता का मुझे बहुत अच्छा आनंद मिला, बहुत ज़्यादा कंफर्ट मिला। इट्स सॉलिडिटी, इसकी जो दृढ़ता थी, एंड काम, और ये जो शांत पहाड़ था, looked down upon me with the wisdom of a million years, ऐसा लग रहा था तो कि सालों से ये मेरे साथ है। And mocked at my varying moods and soothed my fevered mind, और इसने मॉक्ड किया, मजाक मतलब एकदम हंसी मजाक, एकदम रमन चमन, एकदम अच्छा महसूस कराया। जो मेरा जो वेरिंग मूड था, मेरा जो मेरा जो मूड, मूड मतलब दिमाग, सोच, विचार, अवस्था, वो जो बदल रहा था जो मेरा मूड, और इसने उस चीज़ को चेंज किया। और जो मेरा फीवर्ड माइंड था, जो मेरा मेरा पीड़ित दिमाग था, उसे भी सूद किया, मेरे पीड़ित दिमाग के पीड़ा को कम किया इन दृश्यों ने, पहाड़ के दृश्यों ने। उसके बाद जो जेल के सामने जो रोड थे उस पर जो लोग आ, आ जा रहे थे उस चीज़ ने, जो मैदान दिख रहा था उस सब चीज़ों ने, जो कीड़े मकोड़े थे उन सब चीज़ों ने, जो छिपकलियाँ थी उन सब चीज़ों ने, ये सारी चीज़ों ने मुझे बहुत आनंदित किया, मुझे एक अलग एक्सपीरियंस मिला। ठीक है, देखिए वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया, इसके बाद जो अगला पैराग्राफ है आगे अगले वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you so much, bye bye, take care. कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं।